चलिए दुस्तों, फिट इंडिया क्वीज मॉक टेस्ट के लिए एप आज से रेडी हो गया है, आप जदी मोबाल एप पहले से डाउनलोड कर लिया होंगे तो बहुत अच्छी बात है और जदी नहीं डाउनलोड किया होंगे तो आप मेरे चैनल में वीडियो उपलब्ध है वहां से देख करके उस प्रोसेस से आप डाउनलोड कर सकेंगे क्योंकि यह जो एप है फिट इंडिया का एप पलेया स्टोर में उपलब्ध नहीं है तो चलिए मैं अभी लाइप डोमो करके दिखाते हैं कि मॉक टेस्ट के लिए एप में लोगिन कैसे करेंगे तो सबसे प टच करने के बाद यहां पर वेल्कम इंटर कंडिडेट आइडी लिखता है कंडिडेट आइडी के अस्थान में अपना जो एड्मिट कार्ड में रोल नमबर दिया है वो रोल नमबर डालेंगे इसके बाद कंटिन्यू करेंगे अलाव फिट इंडिया असेस्मेंट टू रेकॉर्ड और कास्ट यूरा स्क्रीन यह स्टार्ट करेंगे इस तरह का इंटरफेस खुलता है अब यहां पर लोगिन आइडी दिया हुआ डेट ओब बर्थ डेट ओप पर आपको मालूम होगे वहां से टच करके इस भी में पहले जाएंगे इस भी में फिर मन्थ में जाएंगे फिर एक्जेक्ट तारीक चुनेंगे चेक बॉक्स में टिक का निशान करेंगे और साइन इन करेंगे आपका रिमोट लोडिंग हो रहा है देख सकते हैं आपके विल्कम टू असेस्मेंट और यहां पे कुछ रूल दिया गया है I will not access the following type of personal item during the exam handheld device, other electronic device, pager, watch, wallet, purse, hats, bag, coat, book, notebook मतलब एक्स्ट्रा कोई भी शामान नहीं रखना है और इसको आप चेक बॉक्स में agree कर लेंगे और continue करेंगे फिर आपको want to use your camera and microphone का allow करता है, block नहीं करेंगे दोस्तों, block करने से आपका हो सकता है एप काम नहीं करेंगे, काम नहीं आप exam में सामिल नहीं हो पाएंगे, इसलिए आपको allow कर देना वेब camera और microphone is not working, please allow the browser setting यहाप इस setting में जाकर के इसको ठीक करने बोल रहा है यहाँ तक दोस्तों खुल चुका है, इसको आप check box में टिक करेंगे और continue करते हैं दोस्तों यहाँ पर permission पूछता है यहाँ permission पूछता है कि आप browser setting में जाकर के और wave camera और microphone को on कर दें अर्था सारा permission आप browser setting में जाकर on कर दें इसके बाद आप ready हो जाएंगे एक जाम देने के लिए जो जो पुछा जाएगा admit car दिखाने के लिए पुछेगा valid proof पुछेगा यह सब आपको camera के समने दिखाना है आगे फिर assessment के लिए तयार हो जाना है धन्यवाद